हेलो दोस्तो मेरा नाम है मैयश और स्वागत है एक बार फिर आपके अपने चैनल बैंकर्स फंडा में दोस्तो चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आगाने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके सब्सक्राइब करें दोस्तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कॉस करेंगे कि जो राजस्थान कोपरेटिव बैंक के रिजल्ट आये हैं दो-तीन दिन पहले, गॉस, पहले result आया था, manager और senior manager के जो थे, मतलब computer programmer और stenographer के result आया थे, उसके बाद, दो-तीन दिन बाद, banking assistant के भी result आया है, तो गैस, उनका document verification अभी होना बाकी है, गैस, document verification के उपर हम थोड़ी discuss करेंगे, उसके बाद हम waiting list के बारे में पर थोड़ी बात थोड़ी बहुत डिसकस करेंगे ठीक है अगर आप को वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना ठीक है चलिए आगे चलते हैं वीडियो को बिल्कुल इसकिप मत करना काफी सारी इंपोर्टेंट ड्यूज वीडियो के माध्यम से मैं आज आपको बताने बाला हूं चलिए आगे चलते हैं दोस्तों आज की जो लेटेस्ट न्यूज है वो दैनिक नवज्योती के अजमेर का जो एडिसन उसके अंदर ये न्यूज यहां आरकी है म इसमें यहां दे रखाए कि 15 दिन में करना होगा अभिरतियों के दस्तावेजों का सत्यापन सहकारिता बैंक परिक्षा में चैनित अभिरतियों की नियुक्ति प्रक्रिया अपनारे के लिए सिसीबी को दिये निर्देश चलिए आगे चलते क्या देर खाए इस न्यूज में सहकारिता विभाग ने केंद्रिय सहकारी बैंकों में रिक्त पदों को बरने के लिए गत वर्ष दिशंबर माह में आयोजित कराई 715 पदों की भरति प्रक्रिया का परिणाम गोशित करने क के बाद अब नियुक्ति प्रक्रिया की भी शुरुवात कर दी है ठीक है गाईज यहां देर खाय कि विभाग ने अजमेर सेंट्रल कोपरेटिव बैंक के प्रभंधन को चैनितों की सूची भेज कर 15 दिन में अभ्यरतियों के दस्तावेजों का सत्यापन कर नियुक्तिया देने के निर्देश दिये गए हैं ठीके दोस्तों 15 दिन में दस्तावेज सत्यापन करने की जो निर्देश दिये गए हैं सत्यापन के दोरान अभ्यरतियों को मूल दस्तावेजों में सेक्शनिक योगी था मतलब की दोस्तों आपको दस्वी की मार्कशीट बारवी की मार् ठीक है दोस्तों पहचान प्रमान पत्र के अलावा आवेदन पत्र में प्रस्तुत सूचना और वर्ग की भी जाच पड़ताल करनी होगी समस्त दस्तावेजों के सही पाये जाने के बाद नियुक्तिया दे सकेंगे ठीक है उलेकनिया है कि विभाग ने इन पदों में से बैंकिंग सहायक पांसो बायासी ठीक है वरिष्ट प्रभंदक के 6 प्रभंदक के 114 और कम्पिटर प्रोग्रामर के 10 तथा इस्टेनोग्राफर के तीन पदों पर अजमेर के गेगल सेंटर में ओनलाइन परिक्षा कराई थी एसी सीबी में विभिन समवर्ग के 30 पदों को नियुक्तिया दी जाएगी इन में 5 प्रभंदक एक कम्पिटर प्रोग्रामर और 24 बैंकिंग सहायक के पद सामिल है तो गाइस यह हो गई की डोकुमेंट वेरिफिकेशन की बात की दोस्तों 15 दिन के अंदर अंदर जो डोकुमेंट वेरिफिकेशन है वो होने के चांस है ठीक है और गाइस अगर हम वेटिंग लिस्ट की बात करें तो गाइस वेटिंग लिस्ट के काफी सारे कमेंट मुझे मिले थे नेक्स वीडि वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं तो गाईज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अगर आप दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हुए हैं दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ें वहां काफी सारी न्यूज अपडेट होती रहती है जो एडले न्यूस पेपर देटेशन थे लेटेड़ वहां न्यूस पेपर अप्लेड अपलोड होते रहते हैं तो गाईज चैनल पर जरूड़ जुड़िए टेलिगाम चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए काफी हलप पूल चैनल है ठीक है और गाईज आज मा सिवरात्री है आप सभी को मा सिवरात्री की हारदिक सुप कामना है ठीक है और एक न्यूज और कल S.B. क्लर्क प्रिलिम्स एक्जाम है फस्स शिफ्ट से ठीक है तो गाईज उसके लिए आप सभी को all the best और आपके आगान वाले एक्जाम के लिए all the best Have a nice day Bye दोस्तों